नॉन चैलेंट। क्या बोलते हैं नॉन चैलेंट? या नॉन चैलेंट क्या होता है? नॉन चैलेंट होता है एक ऐसा बंदा जिसे फर्क ही नहीं पड़ता, insensitive, lack of emotion, emotion से लैक है, लैक ऑफ इमोशन, मतलब आप कुछ कह रहे हो वो ऐसे ही बैठा हुआ है केयरलेसली, आपने कुछ बोला उसका इंटरेस्ट ही नहीं है, तो भावहीन, उदासीन, careless, lacking interest, lack of emotion, insensitive है, अनकंसर्न्ड है, इसे फर्क ही नहीं पड़ रहा, अनकंसर्न्ड है, U N C O N C E R N E D, unconcerned, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट क्या है? ऑब्लिवियन। क्या होता है ऑब्लिवियन? ऑब्लिवियन मतलब होता है कि आपको किसी चीज के बारे में पता ही नहीं है, आप अवेयर ही नहीं हो, the state of being unaware, या आप उस चीज के बारे में भूल गए हो, फॉरगॉटन, ठीक है। ऑब्लिवियन उसे कहते हैं कि आपको उस चीज के बारे में पता ही ना हो, ठीक है, कोई चीज आपको इन्फॉर्मेशन ही नहीं है उस चीज के बारे में। ऑब्नॉक्शियस मतलब बहुत ही घटिया, बहुत ही अनप्लेजेंट, बहुत ही हीनियस, बहुत ही हीडियस, भद्दा। ऑब्सीन का मतलब होता है, ऑब्सीन का मतलब अश्लील, ऑब्सीन का मतलब क्या होता है? अश्लील, vulgar, vulgar is the right word, V U L G A R, vulgar. Obsessive, obsessive मतलब एक मैनिया, एक मैनिया, एक रूट वर्ड होता है mania, M A N I A, mania मतलब होता है सनक, ऑब्सेशन, किसी को किसी चीज को बार बार करने की सनक, किसी चीज को बार बार करने का ऑब्सेशन, ठीक है, mania, M A N I A, obsessive mania, तीव्र इच्छा रखना किसी चीज को लेके, related to thinking about something constantly, ठीक है, आप किसी चीज की आपको सनक है, जैसे एक बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, ठीक है, आप ये देख लो, उसे है, आ, मैंने बोला गैमीटोमैनिया, मतलब G A M E T O M A N I A, gametomania का मतलब क्या होता है मेरे भाई? गैमीटोनिया, देखो gamy, G A M Y, gamy का मतलब होता है मैरिज, और मैनिया मतलब होता है सनक, obsession to do something again and बार बार करने का ऑब्सेशन। तो यार बार बार शादी करने का ऑब्सेशन को कहते हैं हम गैमीटोमैनिया, समझ गए मेरी बात? तो ऐसा होता है ऑब्सेसिव, किसी चीज को लेकर तीव्र इच्छा रखना। ऑब्सोलीट हो गई यार, ये चीज ऑब्सोल्यूट हो गई, पुरानी हो गई है, नॉट इन यूज, ठीक है, ऑब्सोल्यूट हो गई, ऑब्स्ट्रस हो गई है, ठीक है। ऑब्स्टिनेट, बहुत ही बढ़िया वर्ड ऑब्स्टिनेट, इधर देखिए इसको, एडामेंट, क्या वर्ड होता है? Adamant, A D A M A N T, adamant. Obdurate, O B D U R A T E, obdurate. Tenacious, T E N A C I O U S, tenacious. ये जो बंदा है ये कैसा है? ये बंदा जो है अटल है, मतलब ये कैसा हो गया, ये आप बोल सकते हो stiff necked person, stiff necked person, ठीक है मेरे भाई। Stiff, S T I double F N E C K E D, ये ईडियम है, इसका मतलब ये होता है अड़ियल, जिद्दी, ठीक है, जो सुनेगा नहीं, ऑब्स्टिनेट है, स्टबन है, जिद्दी है। इतने सारे वर्ड बता दिए मैंने आपको, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, ठीक है। ऑक्लूड का मतलब होता है किसी भी चीज को ब्लॉक कर देना, ठीक है, बंद कर देना, बातचीत बंद कर देना। व्हाट्सएप में आपने किसी को ऑक्लूड कर दिया तो आपने उसकी चैट को क्लोज कर दिया, आपने उसे ब्लॉक कर दिया। बंद करना, क्लोजअप करना, ब्लॉक करना, ठीक है। अकल्ट मतलब होता है जो भी आप जादू टूना होता है ना, जादू टूना कर देते हैं गुप्त रूप से, तो उसे, उसके लिए अकल्ट यूज होता है। Secret, mysterious, related to magical power, जादू टूने से संबंधित। ऑग्र, ऑग्र मत ये जादू टूने से रिलेटेड, जादू टूना जब ज्यादा हो जाता है तो कौन पैदा हो जाता है, शैतान पैदा हो जाता है, ठीक है, तो उससे कहना, ठीक है ना। जो बच्चे, जैसे आप कहानी सुनाते हो, कह रहा है frightening character of children's story, बच्चों जो को, को जो आप कहानी सुनाते हो तो कहते हैं नहीं अरे वो भूत आ जाएगा तुम्हें खा जाएगा, तो एक ऐसा कैरेक्टर बच्चों की कहानी का जो उनको खा जाता है, हु ईट्स चिल्ड्रन, सही है भाई। ओम्बड्समैन मतलब होता है लोकपाल, ठीक है, जो वो बीच में बिल नहीं आया था ओम्बड्समैन बिल बनाओ, लेखपाल बनाओ, लोकपाल बनाओ, तो मतलब ये कि जो हमारे विजिलेंस जैसे डिपार्टमेंट होता है उससे ऊपर भी एक ऐसा डिपार्टमेंट जो सबके ऊपर बैठे और हमारी कंप्लेन सुने, लोकपाल, ठीक है, officer who deals with complaints. क्या मतलब होता है आपका ओमिनस? ओमिनस मतलब कुछ बुरा होने का आभास। ओमिनस मतलब होता है आपको ना एक फोर वार्निंग आ जाती है, forewarning, F O R E W A R N I N G, forewarning मतलब आपको कुछ एक अंदर से क्या आ जाती है, आपको कुछ पता लग जाता है यार कुछ बुरा होने वाला है मेरे साथ, suggesting that something unpleasant is likely to happen, अब कुछ बुरा होने वाला है हमारे साथ, ठीक है। अपॉर्चुनिस्ट, अपॉर्चुनिस्ट का मतलब होता है क्या है, अपॉर्चुनिस्ट का मतलब क्या है, इधर आओ, जो अपॉर्चुनिटी, अपॉर्चुनिटी आती है टाइमली आपके, जो किसी अपॉर्चुनिटी, जैसे मेरे पास कोई अपॉर्चुनिटी आई और मैंने उस अपॉर्चुनिटी का मैं फायदा उठा लेता हूँ, मैं उस अपॉर्चुनिटी में रिएक्ट करता हूँ, ये नहीं करता कि मैं सोता रहा। तो one who grabs every opportunity, जो हर अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाए उसे कहते हैं अपॉर्चुनिस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, ऑप्टिमिस्टिक। ऑप्टिमिस्टिक मतलब होता है आशावादी, जो अपने फ्यूचर को लेके काफी ज्यादा होपफुल हो, अपने फ्यूचर के बारे में अच्छी चीजें सोचे कि भाई मेरे साथ सब बड़ा होगा, आशावादी। एक होता है ऑप्टिमिस्टिक और एक क्या होता है इसका अपोजिट क्या होता है, इसका एंटोनियम, इसका एंटोनियम होता है पेसिमिस्टिक, निराशावादी, P E double S I M I S T I C, pessimistic निराशावादी। एक होता है pacifist, P pacifist, P A C I F I S T, pacifist होता है जो पीस चाह, जो पीस चाहता है, जो लड़ाई नहीं चाहता। देखो तीनों करवा दिए मैंने आपको। ऑप्टिमिस्टिक आशावादी, जो अपने फ्यूचर में चाहता है सब बढ़िया हो, होप होपफुल रहता है। पेसिमिस्टिक निराशावादी, जो कहता है फ्यूचर में सब बर्बाद ही होगा। एक होता है पैसिफिस्ट, जो चाहता है फ्यूचर में लड़ाई ना हो, पीस बनी रहे, मतलब अपना शांति का प्रतीक बना रहे, ठीक है।
ओरेटर मतलब होता है जो इंसान अच्छा बोलता हो, जो गुड स्पीकर हो, इलोक्वेंट हो, E L O Q U E N T, eloquent हो, इसी को आप बोल सकते हो क्या, आर्टिकुलेट हो, A R T I C U L A T E, A R T I C U L A T. देखो इधर लिख देता हूं मैं आप लोगों के लिए, A R T I C U L A T, articulate, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट होता है ऑर्डेन। ऑर्डेन मतलब होता है किसी को एक कमांड देना। ऑर्डेन आया है, किंग का ऑर्डर आना है, किंग का ऑर्डर, ऑर्डेन आया मतलब आदेश आया है, ऑर्डर ऑफिशियली, ठीक है। Ostensible, ostensible, O S T E N S S I B L, ostensible मतलब होता है शोही, ऑस्टेंटेशियस है, ऑस्टेंटेशियस है, शोही है, O S T E N T A T I O U S, ostentatious है मतलब शोही है, दिखावा कर रहा है, ठीक है। आउस्ट आउस्ट मतलब किसी भी चीज को निकाल देना, आउस्ट कर देना, निकाल देना, ठीक है। आउटरेज मतलब बेइज्जती करना, इंसल्ट करना, ऑफेंस करना, बहुत ज्यादा किसी को आउटरेज करना मतलब उस पर चिल्लाना, उसकी बेइज्जती करना। जैसे कहते हैं आउटरेज करके, बेइज्जती करके आउस्ट कर दिया, मतलब देखो आउटरेज करके, बेइज्जती करके आउस्ट कर दिया, उसे घर से निकाल दिया, समझ गए मेरी बात आप, ठीक है। ओवर एस्टिमेट मतलब अपने आप को ज्यादा आंक लेना, अरे भाई इस चीज में तो महान हूं, मेरी मैथ्स तो तेज है, ये वो, ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, अपने आप को ही आपने ज्यादा एस्टिमेट लगा दिया, ज्यादा आंक लेना, ओवर एस्टिमेट करना, ठीक है। पैलेट, पैलेट का मतलब होता है क्या, पैलेट का मतलब होता है आपके टंग का टेस्ट, तालु, स्वाद परखने की शक्ति। The top part of the inside of your mouth is appreciation for good, जो आपका ऐसा टेस्ट टंग के ऊपर वाला, मतलब माउथ के ऊपर वाला टेस्ट जिस पर कोई चीज लगती है तो आप बता देते हो अरे यार मीठा है, ये टेस्टी है, ऐसे करके पैलेट कहते हैं, ठीक है। पैलेशियल, पैलेशियल मतलब बहुत ही बड़ा घर, a huge and splendid house, what a palatial house, क्या बढ़िया घर है यार, महल जैसा लग रहा है ये तो, ठीक है, बहुत ही बढ़िया घर है, ठीक है ना मेरे भाई। पेल्ट्री मतलब जिसका कोई भी प्राइसलेस हो, ठीक है, वर्थलेस है, मतलब इतना वर्थ है ही नहीं किसी चीज का, तो वर्थलेस है, पेल्ट्री कहेंगे उसे, ठीक है। पैन, पैन एक रूट वर्ड होता है आपका, पैन, पैन का मतलब होता है, मतलब पैन एक ऐसा वर्ड है जिसके दो मतलब होते हैं पैन के, मैं आपको बता दूं। पहला जो पैन का बहुत ही फेमस मतलब होता है ऑल ओवर, थ्रू आउट, मतलब हर जगह। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूं, मैं आपको बोलूं पैन इंडिया, पैन इंडिया तो मतलब ऑल ओवर द इंडिया, सारी इंडिया की जगह में। और एक पैन का मतलब होता है किसी चीज को क्रिटिसाइज करना। अब पैन का मतलब इंडिया को क्रिटिसाइज करना नहीं, यहाँ पैन का रूट वर्ड का मतलब है हर जगह इंडिया में, all over the India, throughout the India. यहाँ पैन का मतलब दे रखा है आलोचना करना, क्रिटिसाइज हार्शली, ठीक है। नेक्स्ट है आपका पैनेशिया, स्टार मार्क कर लो, रूट वर्ड ये भी मार्क कर लो, पैनेशिया ये भी मार्क कर लेना, पैलेशियल। पैनेशिया का मतलब होता है रेमेडी फॉर डिजीज, रामबाण, किसी कोई भी डिजीज का एक ऐसा रामबाण जिससे वो डिजीज ठीक हो जाएगी, रेमेडी फॉर ऑल डिजीजेस, ठीक है। पैनिक, पैनिक का मतलब क्या होता है? पैनिक का मतलब होता है भाई एक्सपर्ट, किसी चीज में एक्सपर्ट है, निपुण हो, ठीक है, निपुणता, कॉन्फिडेंस एंड एलिगेंस स्टाइल।
पेंडेमिक, पेंडेमिक हो गया मतलब क्या हो गया भाई, महामारी फैल गई, क्या हो गया, वाइड स्प्रेड। पेंडेमिक मतलब कोई चीज पैन में, पैन में डेमिक हो गया, मतलब पैन मतलब हर जगह, एवरीवेयर, डेमिक मतलब फैलना, तो वाइड स्प्रेड हो गया, व्यापक हो गया, ठीक है। पेंडीमोनियम, पेंडीमोनियम क्या मतलब होता है मेरे भाई, पेंडीमोनियम, पेंडीमोनियम का मतलब होता है, देखो मैं आपको ये वर्ड बहुत अच्छे से समझाता हूँ, इधर देखिए, पेंडीमोनियम क्या मतलब है, पैन का मतलब है ऑल, अभी बताया ऑल ओवर द वर्ल्ड, हर जगह, सारी जगह, ऑल एवरीवेयर। डेमन, डेमन का मतलब होता है राक्षस, सारी तरफ, सारी जगह। यहाँ पर अभी मैं आपके सामने बैठा हूँ, हर जगह राक्षस ही राक्षस हो जाएगा, तो क्या होगा, अफरा तफरी फैल जाएगी, डिसऑर्डर हो जाएगा, तो शोर शराबा हो गया हर जगह, ग्रेट कंफ्यूजन हो गई, इधर जाए इधर जाए, नॉइजी डिसऑर्डर हो गया, ठीक है। पैनिक, पैनिक मतलब होता है डरना, आप डर गए, पैनिक कर गए, ठीक है। सडन अनकंट्रोल्ड फियर, ये तो सबको पता ही है। paramount जैसे मैंने बताया था वो नादिर मतलब निचला स्तर, नीचे का लोएस्ट पॉइंट, वैसे paramount मतलब सर्वो सबसे ऊपर, सुप्रीम, और जेनिथ का मतलब होता है सबसे टॉप पॉइंट, सबसे ऊपर का पॉइंट, ठीक है। Zenith, Z E N I T H, ये भी याद रखना, ठीक है। 519 हो गए हैं, आगे देखते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कर देना, काफी लंबी वीडियो हो रही है भाई, तो आप भी कुछ लोग सपोर्ट दो। फिर जो भी जिस बच्चे का जो भी एग्जाम आ रहा है, अगर जैसे कोई भी एग्जाम हो, 5-6 कमेंट भी आ गई तो उसी एग्जाम के ऊपर वीडियो बना दूंगा, इंग्लिश को लेकर, कोई भी इंग्लिश हो, ठीक है। जिस बच्चे को मेरे, मेरे बारे में नहीं पता, तो मैंने सीजीएल क्रैक किया है 2 बार, ठीक है। SSC CPO मैंने क्रैक किया है 3 बार। मेरा मेन फोकस SSC CPO पे था, ठीक है। और मैंने एक SSC CPO में 2016 नहीं 17 में, 17 में मैंने जो प्री दिया था उसमें मेरे 50 में से 50 आए थे इंग्लिश में, ठीक है। और भी कई एग्जाम हैं आपके तो मैंने क्रैक किए हैं, जैसे BARC UDC हो गया, SUPREME COURT का SPA हो गया, D triple S B junior assistant हो गया, और आपका Bank PO प्री हो गया, मेंस में देने नहीं गया, ठीक है। और आपका ऐसे कई एग्जाम है, ठीक है ना। अभी एक एग्जाम और हुआ था बीच में, आ, अभी DSEU का, DSEU का एग्जाम हुआ था, वही मेरा क्रैक हुआ है, ठीक है। वो मैंने वैसे ही दे दिया था क्योंकि मैं अभी ऐसे बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते मैंने सोचा दे आता हूँ, इंटरव्यू के लिए गया था, तो मैं, मैंने सोचा पेपर भी हो जाएगा और उसी टाइम में बाहर निकल के इंटरव्यू भी ले लूँगा। तो ये चीज़ें थी कुछ, तो ये बातें हैं सारी 2015 की, 16 की, ठीक है, 2000 ज़्यादा से ज़्यादा मैक्स 17 की बस, ठीक है ना। चलिए, और जिसे मेरे बारे में नहीं पता, like I have been teaching English since 2016 में मैंने पढ़ाना चालू कर दिया था, और काफ़ी मैं 5-6 सालों से इंग्लिश पढ़ा रहा हूँ, और काफ़ी ऑफलाइन सेंटर्स में भी मैंने पढ़ाया है, ठीक है। और बाकी आप यूट्यूब पे मेरा नाम लिखोगे VINAY KOTNALA तो, और इंग्लिश लिखोगे या एसएससी कुछ भी लिखोगे तो बहुत सारी वीडियोस आ जाएंगी अलग अलग, ठीक है।
पास्ड, पास्ड मतलब, पास्ड मतलब होता है कोई भी चीज ड्राई है, सूख गई है गर्मी की वजह से, ड्राई है, dry out due to heat. Pariah, pariah मतलब सोशल आउट, सोशल आउट का सामाजिक बहिष्कार, आपको निकाल दिया, कोई ऐसी गलती करी कि आपको समाज से निकाल दिया तो पेरिया हो गया, ठीक है। पार्ले, पार्ले ये पार्ले जी नहीं है, पार्ले मतलब होता है कोई भी संगठन बैठ के कॉन्फ्रेंस ले रही है, एक सम्मेलन हो रहा है, सम्मेलन, कॉन्फ्रेंस। पैरोशियल, पैरोशियल मतलब यार किसी भी चीज को लेके आपका जो नजरिया है, जो एक होता है सोचने का नजरिया। अब दो, अब लव मैरिज का सीन है, लड़का लड़की की शादी हो रही है, तो कुछ रिलेटिव होते हैं जिनकी जो सोच है ना वो बहुत ही घटिया है, नीच सोच है, नैरो सोच है, मैं आपको बता रहा हूँ। और कुछ होंगे जिनकी वाइडर सोच होगी। तो पैरोशियल मतलब संकीर्ण नजरिए वाला, नैरो इन आउटलुक, ठीक है। पेट्रोनेज, पेट्रोन, पेट्रन, पेट्रोनेज, पेट्रोनेज का मतलब होता है सपोर्ट देना, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को, किसी भी चीज को जब आप सपोर्ट देते हो, support given to an organisation. Pawn मतलब होता है प्यादा, पॉन मतलब प्यादा, पीपल ऑफ लिटिल इंपॉर्टेंस, ठीक है। पैक मतलब हल्का सा किस करना, किस लाइटली, हल्का चुंबन, ठीक है। पेडलर, पेडलर का मतलब होता है रेडी वाला, जो आप देखते हो रेडी वाले आते रहते हैं, सब्जी ले लो, कोई भी जो घर से घर बेचता हो, one who travels door to door to sell thing, उसे कहते हैं मेरे भाई पेडलर, ठीक है। ये मैं सोच रहा कि सर भागे जा रहे हैं, जल्दी जल्दी पढ़ा रहे हैं, अरे भाई ये वीडियो क्यों है, इस वीडियो को आप देखोगे, नोट्स बनाना चाहो नोट्स बना लो, अगर ऐसे देखना है देख लो, स्क्रीनशॉट लो, फिर अपनी किताब भी पढ़ो, ठीक है। तो आपको बहुत अच्छी चीज समझ में आएंगी। आप देख लो, दो बार इस वीडियो को देख लो और दो बार किताब पढ़ लो, समझ लो आपने तीन बार पढ़ ली, मतलब चार बार किताब आप पढ़ चुके हो, क्योंकि आप यहाँ पे सुन भी रहे हो जो मैं बोल रहा हूँ, आपको नई नॉलेज भी मिलेगी। पैलेट मतलब होता है, पैलेट छोटा गोला, a small ball of thing, जो छोटी छोटी बॉलें होती हैं उसे कहते हैं पैलेट, ठीक है। जैसे कि जब दिल्ली पुलिस का फिजिकल होता है तो वहां पे आयरन पैलेट आपको फेंकनी होती है वहां पे, ठीक है। पेल्ट मतलब पैलेट को करना होता है, पेल्ट मतलब पैलेट को करना होता है थ्रो, फेंकना, थ्रो। परफिडियस, परफिडियस का मतलब होता है विश्वासघाती, कोई आप जिसने आपका विश्वास तोड़ दिया हो, परफिडियस विश्वासघाती, अनेबल टू बी ट्रस्टेड, अब आप दोबारा उस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते, ठीक है।
तो आपके लिए लास्ट में जाते जाते एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि देखो हमारी जो ऐप है वो लॉन्च हो गई है VINAY KAKSHA नाम से, ठीक है। आप गूगल प्ले स्टोर पे एंड्रॉयड वाले, जो एंड्रॉयड बच्चे एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं वो प्ले स्टोर पे जाके VINAY KAKSHA लिखेंगे तो आपको हमारी ऐप मिल जाएगी, ठीक है ना। आप आईओएस वाले के लिए मैंने नीचे एक लिंक डाल दिया आईओएस वालों के लिए, तो वो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर में जैसे आप VINAY KAKSHA लिखोगे तो ये आपका ऐसा स्क्रीन खुलेगा, आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। इसके बाद आप आ जाएंगे इस इंटरफेस में, ठीक है। जैसे आपके आगे ये इंटरफेस स्टार्ट होगा तो अगर ऐसा आपको कोर्स दिख जाएगा इंटरफेस खोलने के बाद, अगर नहीं दिखे तो आप नीचे स्टोर पे क्लिक कर लेना, फिर आपको ये कोर्स दिखाई दे जाएगा, ठीक है। ये कोर्स मेरे भाई आपका SSC, CGL, CGL mains, CPO, CDS, NDA, ठीक है, CHSL, MTS, जितने भी एसएससी के एग्ज़ाम है मेरे भाई, DSSSB वालों को बहुत अच्छे से कवर करेगा ये। DSSSB, PGT, PRT, जितने भी आपके एग्ज़ाम है, KVS आ रहा है, TGT है, जितने भी आपके टीचिंग के एग्ज़ाम है, उनको इंग्लिश का मैंने एक ऐसा कोर्स बनाया है जिसमें टोटल 55 से 60 वीडियोस रहेंगी, ठीक है। अभी इसमें आपको फोर-, 40 वीडियो शो होगी क्योंकि अभी कोर्स में मैं लाइव भी लूँगा, पाँच सेशन मेरे साथ आप लाइव भी लोगे इसमें, ठीक है। और अभी भी मैं इसमें वीडियोस ऐड ऑन करता जा रहा हूँ, तो आप पढ़ते जाएंगे। जो भी आपको डाउट लगेगा, जो बच्चा इस कोर्स को लेगा वो मेरे से इस नंबर पे क्या करेगा, व्हाट्सएप पे अपने मेरे भाई डाउट्स भेजेगा, मैं उनको हाथों हाथ बता दूंगा। मैं आपको पूरा एग्जाम के लिए गाइड करूंगा, चाहे वो कोई सा भी आपका एग्जाम हो, CGL हो, कुछ भी होगा, जो ये कोर्स लेगा, ठीक है। दूसरी चीज़ मेरे भाई, इस कोर्स की वैल्यू आपको ट्रिपल नाइन दिख रही होगी, तो ट्रिपल नाइन इसकी वैल्यू नहीं है। वैसे कोर्स की वैल्यू मैंने ट्रिपल नाइन लगा रखी है, मगर अभी फर्स्ट हमारे 200 बच्चों के लिए मैंने डिस्काउंट ले रखा है, तो आपका जो कोर्स है तो टू हंड्रेड रुपीज़ ऑफ हो जाएगा आपका। तो ये सेवन नाइन नाइन में, मात्र सेवन नाइन नाइन में आपको पड़ेगा, ठीक है। तो जिसको लेना हो वो ले सकता है। बाकी अपना यूट्यूब की वीडियोस आती रहेंगी, मैराथन्स आती रहेंगी, ठीक है, तो करते रहे। इंग्लिश ग्रामर के लिए बहुत बच्चे बोलते थे कि सर कैसे करें, बहुत दिक्कत आती है, तो उनके लिए मैंने कोर्स निकाल दिया, ठीक है। तो जल्दी आपका vocab का कोर्स भी आएगा, ये पेड कोर्स है, टेंशन मत लेना। यूट्यूब पे भी प्रॉपर क्लासेस होंगी। जिनको बेसिक में दिक्कत है, जो मीडिएटर लेवल में पहुंच गए हैं, जिनको नहीं समझ में आता हम कैसे तैयारी करें, ये उनके लिए कोर्स रहेगा, जिसमें आपकी पूरी इंग्लिश, सारी पार्ट ऑफ स्पीच, जितना भी आपकी पार्ट ऑफ स्पीच है, देखो इसमें आपका जितनी पार्ट ऑफ स्पीच है आपकी नाउन से लेकर एडवर्ब तक, preposition, fix preposition, syntax, clauses किसे कहते हैं, बेसिक सारी चीज़ें आपकी कवर हो रही हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। तो चलो गाइस अब मैं चलता हूँ, रेगुलर आपकी वीडियोस तो आती रहेगी यूट्यूब पे, ठीक है। किसी को कोई भी डाउट है तो इस नंबर पे आप मुझे कॉल कर सकते हैं, ठीक है, और मेरे से आपकी बात करवा देंगे, जो भी उठाएगा वो मेरे से आपकी बात कराई देगा, ठीक है। तो चलिए guys, thank you, have a nice day.